जहिन बायो में इससे पहले हम आपको फल तक बता दिये थे फल के अंदर जो होता है वो बीज होता है आज हम आपको इस क्लास में बीज और अंकुरार के बारे में समझा देंगे देखिए जो फल होता है इसका जो निर्माण होता है वो बीजांड यानी ओभियूल में होता है ओभरी के अंदर जो बीजांड होता है उसमें बीज का निर्माड होता है बीज को जो सुरक्षा देने का काम करता है बता दिये थे वो फल करता है फल ही बीज को सुरक्षा देता है गोदाम में जहां बीज रखा जाता है जहां जैसे FCI बगर का गोदाम होता है तो वहां जब बीज रखा जाता है, तो कीटों से बीज की सुरक्षा करने के लिए गामा किरण का परियोग किया जाता है, गामा रेस का वाँ परियोग होगा, बीज का कार क्या होता है, वो नई पीड़ी के लिए, नई प्रजनन के लिए, वो नए नसल को तयार करता है, बीज, किसी भी बी अंतर आप आराम से आप चना में समझ सकते हैंगा दिखिया । यह यह जिद्याँ से यह तो पितल है यह तो तो प्रेश्टा इसलिग近ber में जैस दो उकितला धूर्डिक माइव एक एव। भुंड पीस दें तो विसागान को तुछा पीसा जाता है सुतुए घोलेちゃ translates युड लेकिन सम्विशिति लिएद रखेंगे बाहरी सीयं भाज नहीं होता है उस्व था सह्चा निर घजाता है अन्दर गिर जाता किसी भी बीज में एक छोटा सा छेद होता है जिस छेद को हम कहते है माइक्रोपाइल आप चना में भी देखे होंगे यहाँ पर देखिए आप माइक्रोपाइल दिखे गई एक चना है इस चना में यहाँ पर एक छेद होगा चना का जो छेद होता है एक दम जहाँ पर उसका निकला रहा था उसके जर्ष नीचे एक छेद होता है उसे हम कहते है माइक्रोपाइल जिसमें माइक्रोपाइल बढ़ा रहेगा वो पानी में जल्दी फूलेगा इसलिए चना जल्दी फूल जाता है जबकि मटर में दिखेगा तो माइक्रोपाइल बहुत छोटा होता है मटर जल्दी फूलता नहीं है, तो बीज के अंदर जो पानी जाते है, नमी जाता है, वो किसके द्वारा जाता है, माइक्रो पाइल के माध्यम से पहुंच जाता है, नमी, बीज को जब हम खेत में डालते हैं, तो question कहेगा, बीज बोते समय, सबसे ज़्यादे जरूवत किसकी होती और गोदान में रक्षा इसकी कैसे करते हैं, गामा कीरण के माध्यम से, अब हम लोग बीजों का अंकुरण समझते हैं, germination of seed, germination क्या होता है, जो बीज निसकरी अवस्था में राते हैं, वो एक्टिव हो जाते हैं, जब सकरी अवस्था में आ जाते हैं, और उनमें rectically आपको चने का जाक इस प्राउट यानि अंकुर निक लाना है, तो सबसे पहले आप अपक्या करते हैं, रात बर चने को पानी में भीगा देते हैं, उसे नमी नहीं देते हैं, नमी का मतलते हैं पानी छिडिक देना, जल का मतलता है भीगा के रखना, तो पहले आप उसक की जरुवात है पूरा रात भर भीगाईए उसके बाद निकाल के उसको भीगे कपड़ा में रखिये ताकि उसमें नमी बर करार रहा है उसके बाद उसको हवा लगना चाहिए ऐसा नहीं है जिब्रेलीन हर्मोन चाहिए वही जिब्रेलीन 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 justo ges germination का काम करता है यानि आंकुरन का काम करता है तो यह चार चीजों की जरुवत है इस एक्जाम में पूछेगा कि इसकी जरुवत नहीं है तो आप अपने को practically याद रखिएगा कि चनार में स्प्राइट निकालते हैं पहले पानी में राद भर डालते हैं तो जल फिर कपड़ा भीगा के रखते हैं यानी नमी उसके बाद उसे हवा लगने देते हैं यानी वायू और उसको temperature में बरकरार रखते हैं ना जादे गरम ना थंडा तो तापमा ने चार चीजों की जरूरत होती है गोदाम में जब हम बीज रखते हैं तो उसमें भी नमी रहना चाहिए एकडम सूख जाएगा तो बीज खराब हो जाएगा सुनते हमें मरा हुए बीज नहीं निकलेगा क्यों कि उसके अंदर जो तापमा नमी थी आर्दता वो खतम हो गई और अगर गोदाम में नमी जादे दे दिजेगा प्राउट निकल जाएगा उसी में पेंट निकलने लगे तो इस नमी को क्या करना है तो इसके लिए गोदाम में जो अनाज को रखा जाता है उसके उपर पेश्ट लगा दिये जाता है पेश्ट परत चला दिये जाता है वो पेश्ट क्या करता है अंदर की नमी को बाहर नहीं जाने देता है ताकि बीज अंकुरित न हो जाए इसलिए पैक हो जाता है अब आप कहिएगा कि पेश्ट किस चीज का लगाना चाहिए तो आप बतेए वो बीज खेत में लेका जाईएगा तो आपको सबसे जादे जरूरत किसकी है फासफोरस की तो दिमाग लगा जाता है कि उस पेश्ट में फासफोरस की मातरा बढ़ा दी जाती है ताकि एक तीर से दो निसान हो जाएगा बीज भी सुरक्षित हो जाएगी और जब इसे बोईंग है तो सबसे जादे जिसकी जरूरत है फासफोरस वो अल्रेड़ी इसके पास एबलेबल है एक्जाम में कोश्टन यह भी पूछता है कि अंकुरण के लिए किस चीज की जरूरत नहीं है तो अंकुरण के लिए जरूरत किस चीज की नहीं है तो सबसे पहला उसके लिए किसी भी प्रकार की मृदा यानि मिट्टी की जरूरत नहीं है मिट्टी की उसकी जरूरत नहीं है वह आपके कपड़े में भी अंकुरित कर सकते हैं काटोरा लोटा थाली किसी चीज में कर सकते हैं तो मिटी यानी मिर्दा की जरुवत नहीं है उसे किसी भी प्रकार के पोशक तत्प जैसे मतलब यूरिया पोटास फास्पोरशिश्व की जरुवत नहीं है अंकुरन के लिए बीज बोने के लिए है लेकिन उसमें स्प्राउट निकालने की जरुवत नहीं है तो किसी भी प्रकार का निउट्रिशन या फिर किसी भी प्रकार का खाद मिनरल की जरुवत उसे नहीं है जो अंकुरित चीज होता है वह वाइट कलर का होता है यानि उसमें क्लोरोफिल नहीं होता है जब chlorophyll नहीं है तो शूर्य के प्रकास दीजेगा तो भी ठीक नहीं लेजेगा तो भी ठीकर यानी इस शुरी के प्रकास किया वसकता नहीं होती यह तो एक्जाम में आज से पूछेगा क्या आँको कर्रण के लिए किसकी जरुवथ है और किसकी जरुवत नहीं है तो आप बता सकते हैं कि इन चार चीज़ों की जरुवत है और इस तीन चीज़ की जरुवत नहीं है इसके साथ ही एक हार्मोन जिसकी जरुवत होती है जिब्रेलीन उसकी भी जरुवत होती है तो हार्मोन में समझा देंगे कि हार्मोन दो टाइप की होंगे पेड़ पौधो के हार्मोन पांच ऐसे हार्मोन है जो पेड़ पौधो की ब्रिधी में मदद करते हैं और दो ऐसे भी हार्मोन हैं, जो बृधि में मदद नहीं करते हैं, बढ़कि बृधि को रोग देते हैं। और ये भी समझेंगे, कि फल को पकाने में एथेलीन की जरूवत हैं, कि एसिटिलीन की जरूवत हैं। कृत्रिम फ़ल को कैसे पकाया जाता है और करवाइट से कैसे फ़ल को पकाते हैं नेक्स चेप्टर में हम हार्मोन के बारे में आपको बताएंगे पादप हार्मोन जिसे हम फोटो हार्मोन करते हैं तब तक के लिए जय हैं